नमस्कार साथियों, मैं अजीत स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे परिवार Rojgar with Ankit YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, लाजवाब होंगे। साथियों, हम लोग बात करेंगे प्रैक्टिस सेट की और आज एमपी पुलिस का प्रैक्टिस सेट है तीसरा, जिसमें मैं आप लोगों को प्रीवियस ईयर कराऊंगा और कल से मैं आप लोगों को एक्सपेक्टेड प्रश्न कराऊंगा, यानी कि इससे संबंधित जो प्रश्न होंगे, जो पूछे जाएंगे, उनसे संबंधित प्रश्न मैं आप लोगों के समक्ष रखने का प्रयास करूंगा। तो सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ेंगे, लाइव रहेंगे और मेरे साथ बने रहेंगे। आप अगर यूपी से हैं, बिहार से हैं, किसी भी राज्य से हैं, अगर आप मध्य प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये महत्वपूर्ण क्लास साबित होगी। इसमें जो भी प्रश्न 35 क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा, चारों के चारों ऑप्शन जो संबंधित रहेंगे उनको मैं एक्सप्लेन करने का प्रयास करूंगा और आप लोग भी डेली की तरह बहुत शानदार तरीके से आंसर्स करेंगे। तो यहाँ पर पहला प्रश्न मैं आप लोगों का लगाऊंगा। पहला प्रश्न है, सामान्य अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? 2022 ये प्रश्न पूछा गया था 2022 में। अगर पूछ ले कि जो एक शिशु है, एक मंथ से लेकर 11 मंथ का जो बच्चा होता है, इसका जो धड़कन है वो कितनी होती है? एक साल से लेकर दो साल तक के बच्चे में, टू इयर्स के बच्चे में जो धड़कन होगी वो कितनी होगी? तीन से लेकर चार साल के बच्चे में जो धड़कन होती है वो कितनी होगी? तो आप लोग पहले तो इसका आंसर दे दीजिए। सभी लोग जानते हैं इसका आंसर होगा बहत्तर बार। कितना? 72 टाइम्स। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ 80 से 160 बार, 80 से एक सौ सिक्स, वन सिक्सटी टाइम्स। अब बात करें एक सौ एक से दो ईयर तक कितनी बार जाएगा या धड़केगा, तो आप कहेंगे सर ये 80 से लेकर 130 टाइम्स तक, यानी कि कितनी बार तक धड़केगा मेरे बच्चे? 80 से 130। और यहाँ पर, यहाँ अगर मैं बात करूं तो आप कहेंगे सर 80 से 120 बार तक या टाइम्स जो है बच्चे का दिल धड़केगा। अब यहाँ हम बात करें 5 से 6 साल के बीच में, 5 से 6 साल के जो बच्चे होंगे इनका कितना होगा? 75 से लेकर 115 बार तक बच्चे का दिल धड़कता है। अगर सामान्य व्यक्ति है तो वो एक मिनट में 72 बार धड़केगा। कितनी बार? 72 बार। नेक्स्ट है, उद्योग द्वारा होने वाली किस प्रकार के प्रदूषण से मशीनरी का खतरा शोर भी निकलता है, खतरनाक शोर भी निकलता है। तो खतरनाक प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर यहाँ पर मशीन ना देकर केवल उद्योग दिया होता तो वहाँ पर जल प्रदूषण भी होता, खतरनाक प्रदूषण भी होता, वायु प्रदूषण भी होता और ध्वनि प्रदूषण भी होता। लेकिन यहाँ पर स्पेसिफिक एक शब्द दे दिया, वो शब्द दिया है मशीन द्वारा खतरनाक शोर भी निकलता है, जिससे ध्वनि प्रदूषण होता है। अगर मशीन ना देकर यहां दिया होता तो ये सभी प्रकार के प्रदूषण होते, तब ये सभी प्रकार के प्रदूषण हो जाते। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्या आंसर है बेटा? नॉइज पॉपुलेशन। ठीक है, नेक्स्ट है नॉइज पॉल्यूशन। क्या हो जाएगा? Noise pollution. नींबू में कौन सा अम्ल होता है? बताइए जल्दी से, नींबू में कौन सा अम्ल होता है, इसका क्या आंसर होगा जल्दी जल्दी से बताइए। हाँ जी सर, मैं महाराष्ट्र से हूँ और मैंने एमपी पुलिस का फॉर्म फिलअप कर दिया है। क्या कह रहे हैं ये? व्हाट सर, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में एमपी का रोजगार पंजीयन कंपलसरी बोल रहे हैं। अब कर सकते हैं बेटा, अदर स्टेट वाले जर्नल में काउंट होते हैं, जर्नल में काउंट होते हैं अदर स्टेट वाले, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे सर, नींबू में साइट्रिक, कौन सा साइट्रिक एसिड होता है? अच्छा, नाइट्रिक एसिड का क्या मतलब है? नाइट्रिक एसिड का मतलब क्या है? तो आप कहेंगे सर जब सोडियम नाइट्रेट को, सोडियम नाइट्रेट, सोडियम नाइट्रेट, जब सोडियम नाइट्रेट को क्या किया जाता है, सोडियम नाइट्रेट को किसके साथ? सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, किसके साथ बच्चे? सल्फ्यूरिक एसिड के साथ गर्म किया जाता है। किसके साथ? सल्फ्यूरिक एसिड के साथ जब गर्म किया जाता है, क्या किया जाता है बेटा? सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ गर्म करने पर, गर्म करने पर जो बाष्प बनती है, क्या बनती है? बाष्प बनती है। और ये बाष्प क्या होती है? ठंडी होती है। क्या होती है? ठंडी हो जाती है। और जब ये ठंडी होती है, इससे क्या निकलता है? इस वाष्प से निकलता है नाइट्रिक एसिड। टार्ट्रिक अम्ल किसमें होता है? तो आप कहेंगे सर केले में होता है। केला, इमली, किसमें? इमली में, केला में। और बेटा जो कच्चा आम होता है, कच्चा आम, कच्चे आम में भी होता है बेटा ये, कच्चे आम में, ठीक है। और एक अगर बात करें जो हरा टमाटर होता है उसमें भी होगा, हरा टमाटर जब रहता है, ठीक है, कच्चा टमाटर होगा। तो ये सारी चीजें आप लोग लिख लेना। नेक्स्ट है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया? जल्दी जल्दी से बताइए। हाँ जी, बहुत शानदार लाजवाब प्रश्न है। लिखा है इनमें, in which year the wild protection act was passed, कब पास किया गया है, इसका क्या आंसर होगा, और इसमें संशोधन कब किया गया, इसमें संशोधन कब किया गया है ये बताइए। संशोधन कब किया गया? संशोधन हुआ है 2003 में, और संशोधन करके इसे, इसमें क्या किया, सजा।
सजा एवं जुर्माने को और कठोर किया गया है। जो जुर्माना लगाया जाता था, जुर्माना, इसको बेटा कठोर कर दिया है। क्या कर दिया है? कठोर कर दिया है। तो आप लोगों का आंसर क्या हो जाएगा? आपका इसका आंसर बताइए भैया, क्या इसका सही आंसर होगा? तो आप कहेंगे सर उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में ये अधिनियम बना था। अधिनियम बना कब बेटा? उन्नीस सौ बहत्तर में बन जाता है, ठीक है। उन्नीस सौ तिहत्तर में tiger reserve, tiger reserve start हो जाता है। टाइगर रिजर्व आप लोगों ने पढ़ा ही होगा ना कि सर टाइगर रिजर्व बनाने की व्यवस्था स्टार्ट कर दी गई थी। और उन्नीस सौ तीन में इसमें क्या होता है? संशोधन हो जाता है। क्या हो जाता है मेरे बच्चे? संशोधन हो जाता है। यहाँ पर आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिए। नेक्स्ट है कि भैया हाइपरथायराइडिज्म के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। अगर मैं इसमें बात करूं इन दवाइयों के अलावा, जैसे कि ये कोबाल्ट सिक्सटी है, ये कैंसर के इलाज में प्रयोग किया जाता है। इसका कैंसर के इलाज के लिए, कैंसर के इलाज के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, कैंसर के इलाज के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका आंसर होगा आयोडीन वन टू थ्री, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं सर अश्वगंधा, इसमें अश्वगंधा, अश्वगंधा होता है ना, अश्वगंधा चूर्ण, अश्वगंधा चूर्ण जो रेस लगाने वाले लड़के होते हैं वो अश्वगंधा चूर्ण खाते हैं, पाउडर खाते हैं, जिससे हड्डियां मजबूत होती हैं, हड्डियां मजबूत रहेंगी, शरीर में ताकत रहेगी, वो भी इसके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। निम्नलिखित में से क्या माचिस की तीली के सिर पर मौजूद होगा? इनमें से क्या है जो माचिस की तीली पर मौजूद होता है, जिससे सेना में क्या बनाए जाते हैं? गोले बारूद बनाए जाते हैं। सेना के जो गोले बारूद होते हैं, बम वगैरह होते हैं, वो भी बनते हैं। और माचिस के ऊपर जो लेप लगा रहता है जिससे हल्का सा रगड़ खाने पर आग या विस्फोट होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम एंटीमनी ट्राइसल्फाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंटीमनी ट्राइसल्फाइड बोलेंगे। अगर पूछा जाए कि सर इसका सूत्र क्या है, कि सर इसका सूत्र क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे एस बी, क्या बोल देंगे आप बेटा? S B two S three, इसका क्या है ये सूत्र होगा। अब बात कर ले कि सर ये किस किस में यूज होता है, जो सैन्य गोले होते हैं, सैन्य गोले, गोले मतलब जो बॉम्ब वगैरह होते हैं, और माचिस की तीली में इसमें प्रयोग किया जाता है। मध्य प्रदेश राज्य चुनाव आयोग के वर्तमान सचिव कौन है? यह क्वेश्चन कब का है? तो आप कहेंगे सर दो छह दो हजार बाईस का है। तो इसके क्या पूछा है? वर्तमान सचिव पूछे हैं। अगर मैं बस मैं श्री वसंत प्रताप सिंह की बात करूं तो ये मध्य प्रदेश के एमपी चुनाव आयोग के, एमपी चुनाव आयोग के क्या हैं? आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। कौन है? मुख्य चुनाव आयुक्त। कौन हो जाएंगे? मुख्य चुनाव आयुक्त होंगे, मुख्य चुनाव आयुक्त हो जाएंगे। ठीक है जी, मुख्य चुनाव आयुक्त। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? इसका आंसर होगा बी एस जमोद। कौन है? वर्तमान सचिव है। कौन है बेटा? वर्तमान सचिव। अच्छा, यहां पर अगर आप बात कर लें, ये सारी चीजें हमने पढ़ ली, किसके किसके आधार पर, तो आप कहेंगे कि भैया कौन से आर्टिकल में है ये, कौन से आर्टिकल में है, तो अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के, दो सौ तैंतालीस के में राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया जाता है। राज्य निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग का गठन होता है, निर्वाचन आयोग का गठन किया जाता है। जबकि अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में भारत निर्वाचन आयोग, ठीक है जी, भारत निर्वाचन आयोग या चुनाव आयोग, चुनाव आयोग बनाया जाता है। ये सारी चीज़ें आप लोग लिखते हुए चलिए। अगला प्रश्न है, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश रोड मैप के तहत किसानों को हर साल प्रधानमंत्री सम्मान निधि और मुख्यमंत्री सम्मान निधि के रूप में कितनी राशि दी जाएगी? यह है दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग। लेकिन वर्तमान स्थिति क्या है? वर्तमान स्थिति क्या है? सीएम की तरफ से कितना मिल रहा है? छः हज़ार रुपये, ठीक है। और पीएम, पीएम की तरफ से कितना मिल रहा है? छः हज़ार रुपये। टोटल कितना हो जाता है? बारह हज़ार रुपये। टोटल कितना हुआ? बारह हज़ार। लेकिन पुराना क्वेश्चन है तो इसके आधार पर कितना? दस हज़ार। यानी कि सीएम की तरफ से कितना मिल रहा था? चार हज़ार रुपये इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। और पीएम की तरफ से कितना मिल रहा था? छः हज़ार रुपये। कितना मिल रहा था? छः हज़ार। टोटल मिलाकर कितना हुआ? दस हज़ार रुपये। लेकिन वर्तमान में, वर्तमान में कितना दिया जा रहा है? तो हर साल किसानों को सम्मान निधि जो चार हज़ार थी इसे बढ़ाकर, बढ़ाकर कितना कर दिया है? बढ़ाकर छः हज़ार रुपये कर दिया है। कितना? छः हज़ार रुपये कर दिया है। तो वर्तमान में बारह हजार रुपये मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मध्य प्रदेश के पूर्व की ओर स्थित है? मध्य प्रदेश ऐसे करके ना एक मैप सा बना हुआ है मध्य प्रदेश का, ऐसे करके ना एक मैप सा बना हुआ है। तो पूर्व में छत्तीसगढ़, पूर्व में क्या है? छत्तीसगढ़। पश्चिम में क्या है? गुजरात। पश्चिम में क्या है? गुजरात है। और दक्षिण में क्या है? महाराष्ट्र है। क्या है? महाराष्ट्र है। और बेटा उत्तर पश्चिम में क्या होगा? उत्तर पश्चिम में आप क्या कह सकते हैं मेरे शेर कि सर उत्तर पश्चिम में क्या हो जाएगा? राजस्थान। उत्तर पश्चिम में क्या होगा? राजस्थान। तो फिर बेटा यहां पर क्या होगा? पूर्व और उत्तर में, पूर्वोत्तर में क्या हो जाएगा? यूपी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यूपी। तो आप कहेंगे सर कि भैया क्या पूछा था? पूर्व में पूछा था, तो क्या होगा? छत्तीसगढ़ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्योंकि ये पूर्व है, ये पश्चिम है, ये दक्षिण है और ये उत्तर है। यहां पर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा। किसी को कोई आपत्ति, किसी को कोई समस्या?
बिल्कुल बेटा, बहुत सिंपल तरीके से आप लोग पढ़ें। हाँ जी, मेरा देश मेरी सोच, मैं सर आपसे मिलना चाहता हूँ, बिल्कुल दिल से स्वागत है आप सभी भाइयों का, सभी बहनों का। आप लोग ऑफिस आएँ और मिलें हमसे। नेक्स्ट है, पहला खेलो इंडिया जास्कर शीतकालीन खेल महोत्सव किस राज्य में आयोजित हुआ? देखिए इसकी स्टार्टिंग कब से होती है, इसकी स्टार्टिंग कब से होती है? दो हज़ार, दो हज़ार सत्रह से। कब से? 2017 से। लेकिन 2023 में, 2023 में इसका आयोजन, आयोजन किस राज्य ने किया? आयोजन तो आप कहेंगे सर एमपी ने। और एमपी के कितने स्थानों पर? 8 स्थानों पर, 8 स्थानों पर। दिल्ली के कितने स्थान पर? दिल्ली के 1 स्थान पर, यानी कि कुल मिलाकर 9 स्थानों पर यह स्टार्ट हुआ। अब यहां पर लिखा हुआ है शीतकालीन खेल महोत्सव लद्दाख, कहां पर? लद्दाख में। कहां मेरे बच्चे? लद्दाख में। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष भारत के शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य है? देखिए यहां पर आप कहेंगे सर शून्य कार्बन उत्सर्जन, तो आप क्या कहेंगे सर कहाँ कब रखा गया है? तो आप कहेंगे 2070 तक, 2070 तक कार्बन का उत्सर्जन जीरो करने की जो नीति है भारत अपनाएगा। और भारत ने लक्ष्य लिया है कि 2070 तक कार्बन को जीरो लेवल पर ले आएगा। किस पर ले आएगा बच्चा? जीरो लेवल पर ले आएगा। अब हम बात करते हैं बेटा, ये जो डिसीजन था, निर्णय था, ये निर्णय कब लिया गया है? निर्णय लिया गया था जब 26वां अंतरराष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन हुआ था। 26वां अंतरराष्ट्रीय जलवायु, जलवायु परिवर्तन सम्मेलन, परिवर्तन सम्मेलन हुआ था। और ये कहां पर हुआ था? तो आप कहेंगे सर ये ग्लासगो में हुआ था। ग्लास, आप कहेंगे ग्लासगो। ग्लासगो कहां पड़ता है? स्कॉटलैंड में। कहां पड़ता है? स्कॉटलैंड में पड़ता है। तो आप कहेंगे सर ये स्कॉटलैंड में हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? 2021 में। 2021 में। तो बेटा 2023 में कौन सा हुआ? हालांकि इसको जो होना था, होना था 2020 में, लेकिन 20 में तो हो नहीं पाया। हुआ कब? 2021 में। तो 2023 में कौन सा हुआ होगा? 28वां। और ये कहां पर हुआ है? दुबई में। 28वां सम्मेलन कहां पर हुआ? तो 28वां सम्मेलन इसका हुआ दुबई में, यानी कि यूएई की राजधानी है दुबई, यहां पर किया गया। चलिए बहुत सिंपल सी चीजें हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है 1588 एडी ईस्वी में असिर के किले के ऊपरी हिस्से में जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? भारत की एकमात्र जामा मस्जिद जिसकी दीवारों पर अरबी और संस्कृत दोनों भाषाओं में लेख लिखा हुआ है। चलिए बता दीजिए इसका क्या आंसर है। कौन कौन बच्चा बता रहा है?
सर अगर हम फॉर्म यूपी से फिल करते हैं तो क्या एग्जाम सेंटर एमपी में होगा क्या? बेटा अंकित सर ने पूरी डिटेल में एक वीडियो बनाई है, आप देख लीजिए, आप देख लीजिए। एग्जाम तो एमपी में ही होगा ना, तो आपको एमपी जाना पड़ेगा। चलिए बताइए इसका क्या आंसर है, कौन कौन बच्चा बता रहा है, कौन कौन बच्चा बता रहा है इसका आंसर क्या होगा? बेटा लाइक शेयर भी कर दिया करो, आप लोग कंजूसी करते हो, हैं कंजूसी करते हो लाइक शेयर करने में। चलो बताओ इसका क्या आंसर है, कौन कौन बच्चा बता रहा है यहाँ पर आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया, आप कहेंगे सर राजा अली खान द्वारा। अब बात करते हैं कि सर है कहाँ पर, ये कहाँ पर बनवाया गया है? तो मध्य प्रदेश में। कहाँ पर बनवाया गया मेरे बच्चे? तो आप कहेंगे सर ये मध्य प्रदेश में है या कहाँ पर है? तो आप बता देना सर ये मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में। कहाँ पर? बुरहानपुर, बुरहानपुर जिले में। अब बात आती है कि सर एकमात्र मस्जिद है, एकमात्र मस्जिद, एकमात्र मस्जिद है, मस्जिद है जहां पर अगर मैं बात करूं कि अरबी और संस्कृत भाषा में क्या लिखा हुआ है, अरबी एवं संस्कृत भाषा में, किसमें? संस्कृत भाषा में लेख लिखा हुआ है। क्या लिखे हुए हैं? लेख लिखे हुए हैं। तो आप कहेंगे सर ऐसी एकमात्र जामा मस्जिद जहां पर अरबी और संस्कृत लेख दोनों एक साथ लिखे हुए हैं दीवारों पर। ये किस पर लिखे हुए हैं दोनों? तो ये दीवारों पर लिखे हुए लेख हैं। किस पर? दीवारों पर। चलिए अगला है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हॉकी खेल से संबंधित ट्रॉफी या कप है? बताइए इसमें क्या आंसर होगा। आगा खां कप है, बिलिंगटन कप है या मर्डेका कप है या संतोष ट्रॉफी है? जल्दी से बता दीजिए इसका क्या आंसर है। कौन कौन बच्चा बताएगा? हाँ जी, बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब, अभिषेक कुमार धन्यवाद। आंसर दीजिए बेटा इसका क्या आंसर होने वाला है, कौन कौन बच्चा इसका आंसर करेगा, जल्दी से बताइए। लाजवाब। अगर मैं बात करूं बेटा संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? फुटबॉल से। किससे? फुटबॉल से संबंधित होगी। और जो मर्डेक मर्डेका है ये भी किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। ये ये रोइंग से संबंधित होती है। जो पतली सी नाव होती है ना, उसकी जो रेस लगाई जाती है, आपने साउथ की मूवियों में देखा होगा, बहुत तेज रेस लगाते हैं कि इधर भी बहुत सारी लाइन में लोग बैठे रहते हैं और इधर भी लोग बैठे रहते हैं ना, तो उसको बहुत तेजी से चलाते रहते हैं, तो वो रोइंग होती है। यानी कि और ये नौका दौड़ होती है। ये कहाँ का? न्यूजीलैंड का। अगर पूछा जाए ये कहाँ का है, न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय खेल भी है। कहाँ का? न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय खेल है। ठीक है। आगा खां कप किसमें दिया जाता है? हॉकी में दिया जाता है। किसमें? हॉकी में दिया जाता है। निम्नलिखित में से किस उपकरण में ट्यूनिंग की आवश्यकता नहीं होती? ट्यूनिंग की आवश्यकता नहीं होगी तो आप कहेंगे ट्यूनिंग, आप लोगों ने वो देखा रेडियो, जब हम रेडियो को ट्यून करते हैं ना, घुमाते हैं फ्रिक्वेंसी लेने के लिए, तो किस प्रकार में? हाँ जी, चलिए बहुत बढ़िया, हाँ जी।
चलो पढ़ लो बेटा। हाँ, एक बच्चा कह रहा है कि सर टाइम पास चल रहा है, तो मैं उन्हें कहूँगा कि बेटा ये सोना बाबू मोना बाबू की क्लास नहीं चल रही, यहाँ पर प्यार मोहब्बत वाली बातें नहीं चल रही, यहाँ पढ़ाई की बातें चल रही हैं। पढ़ना है तो पढ़ लो, है ना। हाँ, अगर मैं यहाँ पर तुम्हें वो क्या बोलते हैं उसको, स्कूल, लव स्कूल खोल के सुनाने लग जाऊँ तो फिर तो बड़ा मज़ा आएगा पढ़ने में, गुरुजी मज़ा आ गया, सोना बाबू की बातें हो गई। और ये घूसा ऐसा पड़ेगा नाक पे ना तो सही हो जाओगे, पढ़ लो चुपचाप। मैंने कल भी बताया था, आज भी बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें। कम से कम अपने पेरेंट्स को तो देखो, अपने पेरेंट्स के चेहरे से वो जो इंतज़ार वाली घड़ियाँ हैं वो तो देखो। जो माँ बाप हमारे इंतज़ार में बूढ़े हो गए कि हम नौकरी लेकर जाएंगे, हम सरकारी नौकर बनेंगे, कम से कम उसका तो ख्याल रखो। फटे हुए बनियान में पापा रहते हैं, आपके लिए नया कपड़ा लेकर आते हैं, चप्पल भी पापा के टूटे हुए हैं, आपके लिए नया जूता लेकर आते हैं कि बच्चा अपने दोस्तों के साथ बाहर पढ़ने जाता है तो उसको शर्म महसूस ना हो। खुद पैदल जाएंगे, आपको साइकिल दिलवाएंगे या बाइक दिलवाएंगे, खुद दूसरों के साथ भटकेंगे या इधर उधर जाएंगे, तो कम से कम उनका रेस्पेक्ट तो कर लो। टाइम पास चल रहा है, पढ़ लो थोड़ा सा, यहाँ पढ़ाई जरूरी है मेरे शेर, बिना पढ़े कुछ नहीं होता। और जो सोना मोमा मोना बाबू है ना, मैं उनको बार बार बोलता हूँ कि गुलाब का फूल देकर ये कह गया टोकरी वाला कि एक तरफा मोहब्बत करने वाले मेरे यारो, उसे ले गया कोई नौकरी वाला। बैठते रह जाओगे, नशे ही काटोगे, बेवफा वाले गाने गाओगे, जा बेवफा जा तुझे भुला दिया, यही गाने गाओगे और कुछ नहीं करोगे। चलो पढ़ लो। हाँ, बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब। तो हम लोग यहाँ पर बात कर रहे थे कि सर ट्यूनिंग की आवश्यकता, तो आप कहेंगे सर इंडियोफोन्स के लिए ट्यूनिंग की आवश्यकता आवश्यकता नहीं होती। भारत में गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ है? पाँच सौ तिरासी बीसी में हो जाता है या पाँच सौ तिरसठ बीसी में होता है। तो आप कहेंगे सर पाँच सौ तिरसठ बीसी में लुम्बिनी ग्राम में हुआ था। कहाँ पर? लुम्बिनी ग्राम में हुआ था। तो इसका आंसर होगा लुम्बिनी ग्राम। ठीक है, मृत्यु की अगर मैं बात करूं, मृत्यु कब होती है? तो आप कहेंगे सर मृत्यु होती है चार सौ तिरासी बीसी में, और ये कहाँ पर हो जाती है? तो कुशीनारा में या कुशीनगर में। कहाँ पर? कुशीनारा या कुशीनगर। तो आप कहना सर कुशीनारा या कुशीनगर में क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। अच्छा, इनके जन्म की घटना को, जन्म के साथ के साथ किसका संबंध है? तो आप कहेंगे सर कमल और सांड, कमल एवं सांड। आप कहेंगे कमल एवं सांड। क्लियर है। अब बात करेंगे कि सर इनके गृह त्याग का संबंध किससे है? गृह त्याग का संबंध किससे है? तो आप कहेंगे सर घोड़ा, घोड़ा। गृह त्याग का प्रतीक घोड़ा है। ठीक है जी, गृह त्याग का प्रतीक क्या है? घोड़ा। जब इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ तो उसका संबंध किससे? वृक्ष, पीपल वृक्ष से। किससे? पीपल वृक्ष से। अच्छा, जब इन्होंने गृह त्यागा था तो इस घटना को क्या कहा था? तो आप क्या कहेंगे, आप जल्दी से बताइए। और जब इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था तो उसे क्या कहते थे? प्रथम उपदेश, प्रथम उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। ठीक है, क्या कहा गया? तो आप कहेंगे सर प्रथम उपदेश को क्या कहा गया? धर्म चक्र प्रवर्तन, धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया, धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। ठीक है जी, धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है। और गृह त्याग की घटना को आप लोग क्या कहेंगे कि सर गृह त्याग की घटना को क्या कहा गया था? महाभिनिष्क्रमण। और जब इनकी मृत्यु हुई तो महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण इनकी मृत्यु को कहा गया। ठीक है जी, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब। लिखा है कौन सा बंदरगाह बेम्बानड कयाल के शीर्ष पर स्थित है और लोकप्रिय रूप से अरब सागर की रानी के रूप से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अरब की, अरब सागर की रानी किसे कहते हैं? तो आप कहेंगे सर कोचीन पोर्ट को कहा जाता है। तूतीकोरिन कहां पर है? कोचीन कहां पर है? कोलकाता पोर्ट कहां है और चेन्नई को पोर्ट कहां है? चलिए बता दीजिए, एक एक करके सभी आंसर्स आप लोग मुझे देते रहेंगे कि सर ये कहां पर होगा? तमिलनाडु में। कहां पर हो जाएगा? तमिलनाडु में। ये कहां पर होगा? तो आप कहेंगे सर ये होगा पश्चिम बंगाल में। कहां पर हो जाएगा? पश्चिम बंगाल में। कोचीन कहां पर है बेटा? तो आप क्या कह रहे हैं कोचीन बेटा, कोचीन कहां है? केरल में है, केरल में। और तूतीकोरिन कहां पर होगा? तो आप कहेंगे सर ये तमिलनाडु में होगा। तूतीकोरिन बंदरगाह तमिलनाडु में, कोचीन केरल में, और बेटा कोलकाता बंगाल में, चेन्नई तमिलनाडु में। अब बात करते हैं भारत का सबसे पुराना बंदरगाह किसे माना जाता है? सबसे पुराना बंदरगाह किसे माना जाता है? पुराना, तो आप कहेंगे लोथल। लोथल बंदरगाह कहां पर है? गुजरात में। कहां पर है? गुजरात में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुजरात। अगला प्रश्न है, लिखा है असगरी बाई को उनके लिए जाना जाता है। देखिए असगरी बाई, अगर मैं बात करूं सर असगरी बाई की, तो ये ध्रुपद गायन से संबंधित थी। किससे? ध्रुपद गायन, ध्रुपद, अच्छा ध्रुपद गायन, कोई बात नहीं। तो यहां पर केवल गायन लिखा हुआ है, यानी कि ये गायकी से संबंधित थी। किससे संबंधित थी? गायकी से संबंधित थी। ठीक है।
लिख लिया आप लोगों ने, किससे संबंधित थी? ये गायकी से संबंधित थी। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन में सबसे अधिक प्लेटफॉर्म हैं? देखिए देवास, देवास में पड़ता है, भोपाल, भोपाल में पड़ता है, इटारसी, इटारसी में पड़ता है, इंदौर, इंदौर में पड़ता है। लेकिन इटारसी जो रेलवे जंक्शन है इस पे नौ स्टेशन है। कितने स्टेशन है? नौ स्टेशन हो जाएंगे यहाँ पर, नौ स्टेशन, जिसमें 24 घंटे के अंदर अंदर 24 घंटे में लगभग 200 ट्रेन गुजरती हैं। कितनी ट्रेन्स निकलती हैं यहाँ से? लगभग 200 ट्रेन्स गुजर जाती हैं इटारसी से। कहाँ से? इटारसी से। समझ गए आप लोग कहाँ से बेटा? इटारसी से। अगर मैं बात करूं बेटा भारत का सबसे लंबा, अगर मैं बात करूं भारत का सबसे सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म कौन सा है, सबसे बड़ा, तो आप कहेंगे सर हुबली। कौन सा? हुबली। पहले गोरखपुर हुआ करता था, हुबली। और ये कहाँ है? कर्नाटका में। कहाँ पर है? कर्नाटक में है। याद रखना ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, ये वाला प्रश्न जो है बहुत बार पूछा गया है, तो इसको आप लोग याद कर लेना, इसको आप लोग क्या कर लेना, याद कर लेना। ठीक है जी। चलिए अगला प्रश्न है, महावीर जयंती महीने में मनाई जाती है। महावीर जयंती, अब आप लोग बताएंगे बेटा महावीर जयंती कब मनाई जाती है? कौन कौन बच्चा बताएगा? जल्दी जल्दी से बताइए मेरे शेरों, मेरी शेरनियों, क्या इसका आंसर होगा? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब। हाँ जी, आंसर्स क्या आ रहे हैं आप लोगों के? आंसर्स आप लोग कहेंगे सर कब? अक्टूबर नवंबर में, मार्च अप्रैल में, जून जुलाई में, दिसंबर जनवरी में। तो आप क्या कहेंगे सर? मार्च अप्रैल में, चैत्र महीने में मनाया जाता है। कब? चैत्र। और चैत्र कब पड़ता है? मार्च अप्रैल में। आप लोगों ने पढ़ा होगा चैत्र वैशाख जेठ आषाढ़ सावन भादो क्वार कार्तिक अगैन पूस महाफागुन, है ना। पता मुझे भी नहीं है कब कब आते हैं <laughs> क्योंकि ये हिंदी वाले हैं, ये हिंदी वाले हैं। चलिए, एक कह रहे हैं जन्म का संबंध हाथी से, तुम्हारे ऐसे घूसे मारूंगा ना, घोड़े से है, घोड़े से है। और कमल का संबंध जो है कमल और सांड से है। हाथी पहले पढ़ तो आप पूरा मेरे बच्चे, पहले पढ़ तो ले पूरा मेरे शेर। हाँ चलो बहुत बढ़िया, कमल और सांड से है, बैल जिसे कहते हैं हाथी बता रहा है। कहाँ पढ़ी आया मेरे बच्चे, कहाँ? चलिए बहुत बढ़िया। चैत्र माह में, चैत्र माह में बेटा मनाया जाता है। उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? जन्म, तो आप क्या कहेंगे सर, इनका जन्म कब हुआ है? 540 बीसी में हुआ है। और इनकी मृत्यु कब हुई है बेटा? मृत्यु, तो आप कहेंगे सर कब मृत्यु हो गई थी मेरे शेरों, जल्दी जल्दी से बता दीजिए।
जल्दी जल्दी से आप लोग बताइए इसका क्या आंसर होगा कि सर इनकी मृत्यु कब हो गई? तो चार सौ अड़सठ बीसी में। कब? चार सौ अड़सठ बीसी में। हालांकि बहुत सारी जगहों पर इनका जो जन्म दिया है वो जन्म दिया है पाँच सौ निन्यानवे बीसी और मृत्यु दिया है पाँच सौ सत्ताईस बीसी। ठीक है जी, ये भी दिया हुआ है जो कि गलत है। बोर्ड इसे एक्सेप्ट नहीं करता, बोर्ड एक्सेप्ट करता है इसको। बोर्ड क्या करता है? इसको एक्सेप्ट करता है। अब बात कहिए कि सर इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? कुंडग्राम में। कहाँ पर? कुंडग्राम में इनका जन्म हो जाता है। इनके पिता कौन थे? सिद्धार्थ थे। पिता कौन थे बेटा? सिद्धार्थ थे। आप कहेंगे पिता सिद्धार्थ थे। माता इनकी कौन थी? तिरसला। माता कौन थी बेटा इनकी? तिरसला। पढ़ लेना ये सारी चीजें। कौन थी माता? तिरसला। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब। आगे हम लोग बात कर लेते हैं। लिखा है कायथा संस्कृति के अवशेष किस क्षेत्र में पाए गए हैं? जल्दी जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब आंसर्स हैं आप लोगों के। आंसर्स क्या क्या यहाँ पर हो जाएंगे, आंसर दीजिएगा। कौन कौन बच्चा बता रहा है? हाँ जी, लिच्छवी राजकुमारी थी त्रिसला। लिखावट साफ नजर नहीं आ रही इसमें, कहाँ पर? देखिए राइटिंग तो मेरी बहुत अच्छी है, कौन सी राइटिंग में गड़बड़ हो रही है बताइए? सारी राइटिंग तो ठीक लिखी हुई है। अरे कितना बहाना करते हो आप, हैं, पढ़ लो। <laughs> चलो बताओ इसका क्या आंसर है। तो आप कहेंगे सर जो कायथा संस्कृति है वो आगर और मालवा क्षेत्र में है। अब इसकी खोज की बात करें कि सर खोज कब होती है, तो खोज होती है उन्नीस सौ चौंसठ में। उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी खोज होती है। और खोजकर्ता कौन है? खोजकर्ता कि सर इसके खोजकर्ता कौन हो जाएंगे? तो आप कहेंगे सर बी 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 क्या नाम है उनका मेरे बच्चे? तो आप कहेंगे बी बी या V S, sorry V S Wakankar, Wakankar, ठीक है जी। इनके द्वारा खोज की जाती है, इनके द्वारा खोज कर दी जाती है। ठीक है, अब ये कितनी साल पुरानी संस्कृति है? तो ये लगभग चार हजार साल पुरानी संस्कृति है। कितनी? चार हजार साल पुरानी संस्कृति है। तो ये भी आप लोग याद रख लेना। आगे हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। लिखा एक महान आदिवासी नेता थे, इनमें से कौन थे बेटा एक महान आदिवासी नेता? तो आदिवासी नेता पूछे जाएंगे वीर लक्ष्मण नायक थे। और इन्होंने इक्कीस अगस्त इक्कीस अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, क्या चल रहा था? भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, भारत छोड़ो आंदोलन। इस भारत छोड़ो आंदोलन की अगर मैं बात करूं तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे सर भारत छोड़ो आंदोलन की अगर बात की जाएगी तो आप लोग बताएंगे भैया भारत छोड़ो आंदोलन जो कि 9 अगस्त 9 अगस्त 1942 में हुआ। इन्होंने भैया क्या कर दिया कि एमपी में ये आंदोलन स्टार्ट कर दिया, अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया। किसके खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ इन्होंने विद्रोह कर दिया, खिलाफ विद्रोह कर दिया। क्या कर दिया बेटा? विद्रोह कर दिया। ठीक है, ये आदिवासी नेता थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे बड़ी नौका नौवहन जिसमें बेटा नाव वगैरह चलती हैं, कौन सी है? कील है, सू नहर है, स्वेज नहर है या पनामा है? पनामा नहर कहाँ पड़ती है? पनामा में। स्वेज नहर कहाँ पड़ती है? मिस्र में। कहाँ पर? मिस्र में। सू नहर दो जगह पर है, सू नहर दो हैं। सू नहर कितनी है बेटा? ये दो हैं, दो हैं, एक तो यूएसए में है और एक है कनाडा में। कहाँ पर है? एक कनाडा में, एक यूएसए में और एक कनाडा में। और एक कहाँ पर होगी बेटा? जो कील नहर है यह है जर्मनी की। कहाँ की है ये? जर्मनी की। अब बताइए क्या ये सारी चीज़ें आप लोग कर नहीं पाएंगे? आसानी से कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन संगीत समारोह निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रतिवर्ष मनाया जाता है? तानसेन, तानसेन की अगर बात करेंगे तो अकबर के नवरत्न में गिने जाते हैं कि अकबर के नवरत्न थे। कौन थे? नवरत्न थे। किसके? अकबर के नवरत्न थे। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर बात करेंगे कि सर अकबर के नवरत्न थे, कौन थे? अकबर के नवरत्न भी थे। और इनका मूल नाम क्या था? मूल नाम इनका क्या था? तो आप कहेंगे सर राम तनु पांडे, राम तनु पांडे। कि सर राम तनु पांडे कौन थे? तो आप कहेंगे सर मूल नाम था। अब इनका बेटा कहाँ पर मनाया जाता है? तो आप कहेंगे सर दिसंबर में। कब? दिसंबर में चार दिन तक चलता है। दिसंबर में चार दिन तक ये समारोह चलता है। कब चलता है बेटा? चार दिन तक ये चलता है। कहाँ पर? ग्वालियर में। कहाँ पर बेटा? ग्वालियर में। इसकी स्टार्टिंग किसने की थी? ये स्टार्टिंग किसने की थी बेटा? तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे बेटा ग्वालियर में एक जगह पड़ती है बेहत गांव। कौन सी? बेहत, बेहत ग्राम में। बेहत ग्राम में बेटा ये मनाया जाता है चार दिन तक। और ये किसने बनाया था? तो आप कहेंगे सर बीबी, बीबी।
केसकर, बीवी केसकर द्वारा, बीवी केसकर द्वारा इसकी स्टार्टिंग की गई है। लिख लीजिए इसको जल्दी से, जल्दी से इसको लिख लीजिए। आगे चल लेते हैं। निम्नलिखित में से किसने अफ्रीका के समुद्री मार्ग कैप ऑफ गुड होप की खोज की थी? कैप ऑफ गुड होप की खोज होती है 1488 में। पुर्तगाल से एक व्यक्ति निकलता है, पुर्तगाल से एक व्यक्ति निकलता है जिसका नाम है वास्को डी गामा। क्या नाम है? वास्को डी गामा। ठीक है जी, वास्को डी गामा। हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, हम लोग यहाँ पर बात करते हैं वास्को डी गामा। तो वास्को डी गामा थोड़ी था बेटा, वास्को डी गामा नहीं था, उसका नाम था डियास, बार्थोलोमियो डियास। बार्थोलोमियो ऐसे करके भी लिखते हैं, बार्थोलोमियो डियास, लोमियो, बार्थोलोमियो, लोमियो या लोमियो ऐसे लिखते हैं, बार्थोलोमियो डियास ऐसे करके भी लिखा जाता है इसको, डियाज। ठीक है, डियाज, बार्थोलोमियो डियास। ये निकला तो 1487 में था, लेकिन खोज 1488 में हो गई। इसे बेटा उत्तरी, इसे क्या बोलते हैं? उत्तरी महाद्वीप बोलते हैं, उत्तरी महाद्वीप बोला जाता है। ठीक है, कैप ऑफ गुड होप बोलते हैं। साउथ अफ्रीका में है, कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में। वास्को डी गामा भारत की खोज करने के लिए आता है 1498 में। 1498 में भारत की खोज करने के लिए आता है कप्पक डाबू बंदरगाह। कप्पक डाबू, बहुत सारे बच्चे अभी भी इसको, अभी भी इसको क्या बोलते हैं? कालीकट बंदरगाह, जबकि कप्पक डाबू बंदरगाह है कालीकट में। कहाँ पर? कालीकट में। कहाँ पहुंचा था? कालीकट में। ठीक है, कालीकट में पहुंचता, जहां इसका स्वागत किया किसने? जमोरिन ने। किसने स्वागत किया इसका? जमोरिन ने स्वागत कर लिया। चलिए, बहुत बढ़िया। तो आप गलत पढ़ लिए भाई, आप गलत पढ़ लिए। आपके पास मोबाइल है, गूगल बाबा है, आप वहाँ से चेक कर लीजिए। आप बार बार एक ही चीज़ को बहस कर रहे हैं। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब, शानदार, लाजवाब, बेहतरीन चीज़ें आप लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं, तो ऐसे ही आप लोग पढ़ते रहो। बेहतरीन, आपके पास बेटा गूगल बाबा हैं, सब कुछ है, फिर भी आप बहस कर रहे हो, है ना। तो ये तो एक शिक्षक और एक टीचर, या मैं ये कहूँ कि एक अच्छे विद्यार्थी के साथ संबंध नहीं है, है ना। आप लोग बहुत समझदार हैं और मैं मानता हूँ कि आप लोग इतने अच्छे हैं कि फिर भी बार बार बहस करना तो सही नहीं लगता। एक ये ये विद्यार्थी के गुण नहीं होते। काक चेष्टा बको ध्यानम स्वान निंद्रा तथैव च। एक विद्यार्थी में क्या होना चाहिए? काक चेष्टा बको ध्यानम स्वान निंद्रा तथैव च अल्पाहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षणा। काक चेष्टा, कौए जैसी चेष्टा।
काक चेष्टा बको ध्यानम, बगले जैसा ध्यान के पानी में तैरती हुई मछली को पकड़ लेता है। स्वान निद्रा कुत्ते जैसी नींद के एकदम से जग जाए। अल्पाहारी कम भोजन करने वाला, गृह त्यागी घर को छोड़ने वाला। विद्यार्थी में पांच लक्षण होने चाहिए, ठीक है। चलिए, तो आप कहेंगे सर 1908 में राजगढ़ राज्य को कितने परगनों में बांटा था? तो सात परगनों में बांटा था, सात परगनों में बांटा। अगर किला पूछ ले तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे सर कहाँ पर होगा किला? महाराष्ट्र में। हाँ जी, चलिए लिख लेंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ चुंबकीय नहीं है? कोबाल्ट है, एल्युमिनियम है, निकिल है, लोहा। लोहा होता है, निकिल होता है, कोबाल्ट, इन सब पर चुंबकीय, लेकिन एल्युमिनियम चुंबकीय नहीं है, एल्युमिनियम चुंबकीय नहीं होगा। चीनी का रासायनिक नाम क्या है? चीनी का रासायनिक नाम क्या होगा? तो आप क्या कहेंगे सर, चीनी का रासायनिक नाम क्या है? सूत्र बताइए। चलिए सूत्र क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे C six C six H twelve और बेटा क्या हो जाएगा? ओ इलेवन। क्या हो जाएगा? ओ इलेवन हो जाएगा। ठीक है भैया, क्या हो जाएगा? ओ इलेवन हो जाएगा। यही सूत्र है क्या? यही सूत्र है क्या? चलिए, तो आप कह रहे हैं सर यही सूत्र होता है। कार्बन के कितने परमाणु हैं? कार्बन कार्बन परमाणु कितने हैं? तो कार्बन परमाणुओं की संख्या कितनी है? कार्बन परमाणु तो आप लोगों को दिख गए छह परमाणु। कितने परमाणु हो गए? छह। हाइड्रोजन के कितने परमाणु हो गए? बाईस। और बेटा ऑक्सीजन के हो गए छह। कितने हो गए? छह हो गए। चलिए नेक्स्ट, तो इसका आंसर हम क्या करेंगे सर? सुक्रोज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सुक्रोज हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपशिष्ट पदार्थों को नई सामग्री और वस्तुओं में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो बताइए, जो अपशिष्ट पदार्थ हैं उनको नई सामग्री वस्तुओं में परिवर्तित करने के लिए, कोई रबड़ है, कोई प्लास्टिक है, ठीक है जी, प्लास्टिक है, प्लास्टिक हो गई, इसको आपने क्या किया? पिघलाया और एक नया आकार दे दिया, तो वो क्या हो गई? वो रिसाइकलिंग हो गई। क्या हो गई? वो रिसाइकलिंग हो गई। किसी भी अपशिष्ट पदार्थों को आपने क्या किया? पिघलाकर दूसरा आकार दे दिया। लोहा है, लोहे को आपने जो बेकार था उसको पिघलाकर नया कुछ आकार दे दिया, वो रिसाइकलिंग कहलाता है। अगला है, वनों की कटाई से वातावरण का स्तर बढ़ जाता है। Oxygen, nitrogen, carbon dioxide, CFC, chlorofluorocarbon. जल्दी जल्दी से बता दीजिए इसका क्या आंसर होगा। कौन कौन बच्चा बताएगा आंसर क्या है? तो आप कहेंगे सर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाती है जैसे जैसे वनों की कटाई होगी, क्योंकि जब वन होते हैं तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं, ऑक्सीजन को क्या करते हैं? रिलीज करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि कोशिका द्रव्य एवं केंद्रक के अंदर परिबद्ध होते हैं, कोशिका भित्ति, प्लाज्मा झिल्ली या बेटा न्यूक्लियोप्लाज्म या लाइसोसोम। क्या इसका सही आंसर होगा? कौन कौन बच्चा इसका सही आंसर दे रहा है? चलिए बता दीजिए जल्दी से, क्या इसका आंसर आपके माध्यम से आने वाला है। चलिए बताइए बेटा, आप क्या कहेंगे भैया? देखिए लाइसोसोम को क्या बोलते हैं? आत्मघाती, आत्मघाती, ये क्या है? आत्मघाती थैली। क्या बोलते हैं इसको? आत्मघाती थैली, सुसाइड जोन बोलते हैं इसको। अच्छा, यहाँ पर प्लाज्मा झिल्ली क्या हो जाएगा? प्लाज्मा झिल्ली। कोशिका भित्ति बेटा पादप में भी होती है, पादप में होती है, किस में होगी बेटा? पादपों में होगी, जीवाणु में होगी, किसमें? जीवाणु में होगी। और बेटा किस में होगी? आप कहेंगे कवक कोशिकाओं में। किसमें? कवक कोशिकाओं में, कोशिकाओं में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईफोकल लेंस किसके लिए उपयुक्त किया जाता है? तो आप कहेंगे सर किसके लिए, जल्दी जल्दी से बता दीजिए। जैसे अगर मैं बात करूं अवतल लेंस की और उत्तल लेंस की, अवतल लेंस और उत्तल लेंस ये किसके लिए यूज किए जाते हैं? अगर आप लोगों से पूछा जाए कि सर ये बताइए कि अवतल लेंस का प्रयोग किसके लिए होगा, तो आप कहेंगे सर निकट दृष्टि दोष के लिए, निकट दृष्टि दोष के लिए, दूर दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष के लिए क्या यूज किया जाता है, तो आप कहेंगे उत्तल लेंस। लेकिन बायोफोकल्स तो आप कहेंगे सर प्रेस बायोपिया, यानी कि दूरदृष्टता, दूरदृष्टता, दूरदृष्टता को खत्म करने के लिए किसका, तो आप कहेंगे सर दूरदृष्टता को खत्म करने के लिए प्रेस बायोपिया का प्रयोग किया जाता है। पहला स्तनपायी क्लोन कब बनाया गया है, जल्दी जल्दी से बता दीजिए। तो पाँच जुलाई, पाँच जुलाई उन्नीस सौ छियानवे में से बनाया गया और कुछ महीने बाद इसे दिखाया गया। इसको सात फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में, उन्नीस सौ सत्तानवे में शो किया गया। तो इसको बनाया कब गया है? उन्नीस सौ छियानवे में। किस किस ने? तो आप कहेंगे सर इयान, इयान बिलमल्ट, बिमल्ट एवं, एवं कीथ कोबॉल्ट ने। आप क्या कहेंगे? कैंपबेल ने, कैंपबेल। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिख लीजिए कि सर इनके द्वारा बनाया गया था। ये कौन है? ये इसके आविष्कारक हैं। अब बात करते हैं क्लोन जो था, ये क्लोन क्या भेड़ है, भेड़ बनाई गई थी, पहली भेड़ को जन्म दिया गया था। और बेटा याद रखना इसका नाम क्या था? इसका नाम था डोली। क्या नाम था? डॉली। अब जो डॉली है इसका नाम किसके उस पर रखा गया? नाम किसके उस पर, नेम किसके नाम पर रखा गया बताइए जरा। ना, जो नाम है इसका, जो नाम है, नाम किसके उस पर किया गया नामकरण? तो आप कहेंगे सर नामकरण हुआ यूएसए की एक गायक है, गायक या हम कह सकते हैं बेटा हीरोइन है, गायक एवं हीरोइन, हीरोइन है जिसका नाम है बेटा, जिसका नाम है डॉली, डॉली पार्टन, डॉली पार्टन। क्या नाम है? डॉली पार्टन के नाम पर इस भेड़ का नाम रखा गया डॉली। क्या नाम रखा गया है? डॉली। चलिए बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न है, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? परमाणु द्रव्यमान पूछेगा, परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान पूछेगा तो आप क्या बताएंगे सर द्रव्यमान कितना होता है? परमाणु द्रव्यमान तो बारह, और बेटा पूछा जाएगा कि परमाणु क्रमांक कितना है तो छह। कितना है? छह। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं, वायुमंडल के ऊपरी भाग में ऑक्सीजन के तीन परमाणु युक्त एक अणु पाया जाता है, इसे कहा जाता है। सूरज से आने वाली परावैगनी किरणों को कौन रोकता है? तो आप कहेंगे सर ओजोन परत रोक लेती है। कौन रोक लेती है? ओजोन परत रोक लेती है। दूध में लैक्टिक एसिड होता है। चलिए आप बताएंगे सर ओजोन परत किसमें? समताप मंडल में पाई जाती है। समताप, समताप मंडल में, समताप मंडल में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? समताप मंडल में। समझ रहे हैं आप लोग मेरी बात? तो आप लोग कहेंगे सर समताप मंडल में पाई जाती है। अब ये बताइए इसमें छिद्र हुए हैं, कहाँ कहाँ पर इसमें छिद्र हुए हैं? तो आप कहेंगे सर दो छेद हुए हैं। कहाँ पर? एक तो अंटार्कटिका में, एक तो अंटार्कटिका, अंटार्कटिका, अंटार्कटिका में हुआ है और एक आर्कटिक में हुआ है। कहाँ पर? आर्कटिक। तो आप कहेंगे सर एक आर्कटिक में हुआ है और एक अंटार्कटिक, अंटार्कटिक और अंटार्कटिका में। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री साउथ अक्षांश पर, दक्षिणी अक्षांश पर हुआ है, दक्षिणी अक्षांश पर। और यहाँ की मैं बात करूँ तो भैया उत्तरी अक्षांश पर कितना? साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश पर, ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। ये बेटा आपका होमवर्क हो जाएगा, ये आपका एक होमवर्क रहेगा, इसका आंसर आप लोग घर से दोगे। अब मुझे कमेंट करके बताओ कि कितना आपका स्कोर रहा, कितना आपका स्कोर रहा। चलिए बता दीजिए जल्दी जल्दी से कितना स्कोर रहा है, कौन-कौन बच्चा बता रहा है क्या-क्या इसका आंसर होगा। चलिए अब क्लास बताओ आपको कैसी लगी, अच्छी लगी या नहीं लगी, मज़ा आया पढ़ने में। कल मैंने आप लोगों के सबके कमेंट्स पढ़े, देखे, और जिसको लगा मुझे रिप्लाई किया, मैंने लगभग सभी का रिप्लाई भी किया। आप लोग अच्छे से पढ़ते रहें, ऑफलाइन कमेंट करके ज़रूर बताना किसका कितना स्कोर बना। चलिए सभी को जय हिंद, जय भारत।